हेलो गाइस, स्वागत है आपके एक और न्यू वीडियो में। मैं हूं VISHAL VERMA और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं महिंद्रा की बहुत ही बेहतरीन कार जो कमर्शियल व्हीकल्स में सबसे पहली पसंद मानी जाती है कमर्शियल ओनर्स की, जिसका नाम है Mahindra Bolero। और आज इसी का रिव्यू करने वाले हैं। इसी वीडियो में पूरी डिटेल में देंगे आपको इसके सभी फीचर्स के बारे में और इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में, मेंटेनेंस, प्राइस, सब के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक देखते रहिएगा इस वीडियो को, तभी आपको सभी चीज़ें पता लगने वाली हैं इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इस वीडियो को। सो, कुछ ऐसा आगे से लुक मिलता आपको Mahindra Bolero का। यहाँ पर बीच में महिंद्रा का लोगो मिल जाता है और बड़ी सी ग्रिल मिल जाती है नीचे। कुछ ऐसा डिज़ाइन रूफ टॉप से आप देख सकते हैं। पूरा क्यूब वाला डिज़ाइन दिया जाता है यहाँ पे, कर्व्स दिए जाते हैं, कोई भी सर्कुलर पार्ट नहीं मिलता। सामने से बहुत ही बेहतरीन लुक्स आते हैं महिंद्रा के बोलेरो के। ये बहुत ही बेहतरीन कार है महिंद्रा की तरफ से, जो उनकी बहुत ही फेमस कार्स में मानी जाती है। ये हेडलैम्प्स देख सकते हैं, हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं बल्ब इंडिकेटर्स के साथ। ये बोलेरो की यहाँ पर बैचिंग है। यहाँ पर रेडिएटर ग्रिल और यहाँ पर साइड में नीचे ये देख सकते हैं फॉग लैम्प के लिए जगह दी गई है, आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। या नीचे की भी मैश्ड ग्रिल। साइड से लुक देखेंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसे टायर्स मिलते हैं आपको एलॉय व्हील्स के साथ। बहुत ही बेहतरीन टायर्स के लुक है। यहाँ से आप टायर का लुक देख सकते हैं, पूरे एलॉय व्हील्स हैं यहाँ पे, डायमंड कट एलॉय व्हील्स। यहाँ पर two fifteen seventy five R fifteen के टायर्स मिलते हैं, फिफ्टीन इंचज़ के यहाँ पर टायर्स मिल जाते हैं आपको इसमें। आगे की तरफ डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे, पीछे की तरफ ड्रम, ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। ये सामने से वाइपर्स देख सकते हैं और कुछ ऐसा सामने से लुक देख सकते हैं। पूरा यहाँ पर गाड़ी को रोल लुक दिया गया है यहाँ पे। और यहाँ पर ये एट सीटर मिल जाती है आपको SUV। ये इसके कुछ ओ आर वी एम्स हैं, मैनुअल ही हैं, आपको बाहर से ही एडजस्ट करने होंगे, कोई भी इलेक्ट्रॉनिकल पार्ट इसमें यूज़ नहीं किया गया।
और यहाँ पर कुछ ऐसे टोल शेप में ओ आर वी एम्स मिल जाते हैं। यहाँ पर क्रोम में डोर हैंडल्स मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर की का ऑप्शन मिलता है। नीचे क्लैडिंग्स दी गई हैं। और यहाँ पर ये रनिंग बोर्ड मिल जाता है आपको शानदार ब्लैक आउटफिट में। यहाँ पर साइड से देख सकते हैं लुक कुछ ऐसा आता है। यहाँ पर टेल लैम्प्स हैं पीछे। और ये इसके दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं आपको पीछे की तरफ। ये व्हील कवर मिल जाता है पीछे की तरफ। बूट ओपनिंग लिड में आपको व्हील कवर मिलता है, बोलेरो की बैचिंग मिलती है, महिंद्रा का लोगो मिलता है और हाई स्टॉप लैम्प। चलिए अब पीछे का बूट खोल के देखते हैं। तो की से ऐसे अनलॉक होगा, इस डोर हैंडल को ऐसे क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ यहाँ पर से सामने से लुक आता है पीछे के डोर का, देख सकते हैं। बहुत ही बड़ा सा ह्यूज डोर मिलता है आपको। यहाँ पर ये हैंडल अनलॉक करने के लिए। और यहाँ पर कुछ ऐसी मिलती हैं आपको पीछे की सीट्स। यहाँ पर फोर सीटर यहाँ पर मिल जाती है ये। यहाँ पर कुछ आर्म रेस्ट से रखे हुए हैं साइडों में। और ये मिलता है आपको बेस ट्यूब पावर की तरफ से। यहाँ पर ये इसके कुछ सामान रखा हुआ है और नीचे से कुछ ऐसी जगह दी गई है। यहाँ पर ये फुटस्टेप मिल जाता आपको चढ़ने के लिए इसकी ऊंचाई के कारण। और चलिए अंदर चलते हैं। तो कुछ ऐसा सीटिंग एरिया मिलता है आपको। यहाँ पर ये हैंडल बार मिल जाता है और रूफ क्लीन मिलेगी। चलिए क्लोज़ कर देते हैं बूट को। ऊपर की तरफ ये ऐसा कुछ डिज़ाइन है। यहाँ पर बोलेरो बी फोर की बैचिंग मिलेगी। चलिए इसका अब फ्यूल लिड खोल के देखते हैं। तो यहाँ से ड्राइवर साइड से नीचे से फ्यूल लिड ओपन होती है। और यहाँ पर मिलता है आपको डीजल में ऑप्शन, इसमें देख सकते हैं ये कितने लीटर का फ्यूल टैंक आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। चलिए पैसेंजर साइड डोर ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसा मिलता है आपको पैसेंजर साइड डोर। यहाँ पर पूरा ब्लैक में आउटफिट मिलता है। यहाँ पर डोर अनलॉक के लिए यहाँ पर ये कुछ ऐसा हैंडल्स, यहाँ पर कुछ स्पेस ग्रैब करने के लिए। यहाँ पर मैनुअल विंडोज़ मिलती हैं आपको, सभी मैनुअल ही मिलेंगी विंडोज़ आपको यहाँ पे। और यहाँ पर नीचे की तरफ ये रनिंग बोर्ड मिल जाता है जिसके आप, जिसके ऊपर आप फुटस्टेप रख के गाड़ी के अंदर जा सकते हैं और आसानी से चढ़ सकते हैं। यहाँ पर कुछ ऐसी सीट्स मिलती हैं लेदराइट में।
और कुछ ऐसा डिज़ाइन मिलता है आपको साइडों से। चलिए अंदर चलते हैं। और यहाँ पर अभी देखिए कुछ ऐसा डिज़ाइन मिलता है अंदर से। ऊपर की तरफ हैंडल बार मिलेगा, बीच में यहाँ पर आपको लाइट मिल जाती है, डोर और ऑफ का बटन मिलेगा और ऑन का बटन मिलेगा। बीच में कर देंगे तो डोर ओपनिंग पे आपकी लाइट ऑन होगी। यहाँ पर पीछे पॉकेट्स मिल जाती हैं सीट्स की, कुछ ऐसा डिज़ाइन मिलता है। ये आपको डैशबोर्ड का डिज़ाइन मिल जाता है आपको, कुछ ऐसा स्टेयरिंग का लुक मिलता है, हाइड्रोलिक स्टेयरिंग मिलता है। चलिए अब बाहर चलते हैं गाड़ी से। और बाहर से कुछ ऐसा लुक मिलता है, क्लैडिंग मिलती है। यहाँ पर एम हॉक इंजन की बैजिंग मिलेगी आपको। यहाँ पर इंडिकेटर्स मिल जाते हैं साइडों में कुछ ऐसे मैश्ड, और यहाँ पर वॉशर मिल जाता है। और यहाँ पर ये मैनुअल वाइपर्स मिलते हैं आपको। यहाँ पर कुछ स्टिकर्स हैं। और चलिए ड्राइवर साइड डोर देख लीजिए अभी। तो यहाँ पर कुछ ऐसा मिलता है ड्राइवर साइड डोर। यहाँ पर डोर अनलॉक के लिए मिल जाता है आपको कुछ ऐसे मैश्ड। और यहाँ पर कुछ स्पेस, यहाँ पर मैनुअल विंडोज़ और नीचे की तरफ रनिंग बोर्ड और कुछ ऐसा मिलता है आपको स्टीयरिंग का लुक। और यहाँ पर सीट्स का लुक, मैनुअली कंफर्टेबल सीट्स मिलती हैं ब्लैक आउटफिट कवर्स में। यहाँ पर स्टीयरिंग आपको हाइड्रोलिक में मिलता है, टिल्ट और हाइड टेलीस्कोपिक का ऑप्शन नहीं मिलता है यहाँ पे, हाइड्रोलिक स्टीयरिंग। और यहाँ पर मिल जाते हैं आपको एसी वेंट्स। यहाँ पर कुछ बटन्स मिल जाते हैं, स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है, यहाँ पर लाइट का ऑप्शन मिल जाता है बटन। यहाँ पर पैडल्स मिल जाते हैं नीचे की तरफ, कारपेट्स देख सकते हैं कैसे हैं। यहाँ पर कुछ स्पेस। चलिए अब गाड़ी के अंदर चलते हैं। तो आपको रनिंग बोर्ड पे स्टेप रख के ऊपर चढ़ना होगा, तभी आप आसानी से गाड़ी के अंदर चढ़ सकते हैं। चलिए यहाँ पर डोर क्लोज कर लेते हैं और यहाँ पर कुछ ऐसा डिज़ाइन आपके सामने आता है। सीट्स को पीछे कर लेते हैं। सो चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको हॉर्न और एयरबैग का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर एसी वेंट्स और यहाँ पर चलिए गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। तो कुछ ऐसा मिलता है आपको, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर स्पीड शो करेगा, हाई लेवल शो करेगा, इंडिकेटर शो करेगा और यहाँ पर किलोमीटर शो करेगा और भी कई फीचर्स शो करता है। यहाँ पर ट्रिप टाइम मिल जाता है आपको। यहाँ पर और भी सीट बेल्ट रिमाइंडर के ऑप्शन मिलेंगे आपको। और यहाँ पर हैजार्ड लाइट का बटन मिल जाता है, ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हैजार्ड लाइट्स ऑन हो जाती हैं आपकी। और यहाँ पर ये जो वाइपर्स के कंट्रोल मिलते हैं, चलिए इन्हें भी चला के दिखाते हैं आपको। मैनुअल वाइपर्स मिल जाते हैं आपको कुछ ऐसे। और इस साइड आपको मिलते हैं लाइट्स के कंट्रोल्स। इसे हाई बीम लो बीम करिए, ये लो बीम ये हाई बीम, तो कुछ ऐसा देख सकते हैं आप।
और यहाँ पर मिल जाता है आपको आफ्टर मार्केट स्टीरियो। यहाँ पर कुछ ऐसा डिज़ाइन मिलता है। यहाँ पर ये ओ आर वी मिल जाता है आपको। यहाँ पर ड्राइवर साइड सनशेड पे कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पर कुछ वार्निंग्स दी गई हैं। यहाँ पर पैसेंजर साइड भी आपको कुछ नहीं मिलता है सनशेड पे। यहाँ पर साइड में ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं। ये लाइट्स के ऑप्शन मिलता है आपको ऊपर। मैनुअल विंडोज़, हैंडल बार, कुछ ऐसा डिज़ाइन डैशबोर्ड का। यहाँ पर मिल जाता है कुछ ऐसा ग्लो बॉक्स आपको, बहुत ही बड़ा ग्लोज ग्लो बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पर 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। यहाँ पर एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, मैनुअल एसी मिलेगा आपको यहाँ पे। डिफोगर का ऑप्शन मिल जाता है आपको इसमें यहाँ पे। और नीचे की तरफ कुछ स्पेस मिल जाती है। और यहाँ पर ये मिलता है आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। और नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर 2 कप होल्डर्स की स्पेस मिलेगी। यहाँ पर ये मैनुअल हैंड ब्रेक मिलता है। यहाँ पर भी कुछ स्पेस मिल जाती है, ये देख सकते हैं। और पीछे की तरफ भी कुछ स्पेस मिल जाती है आपको, कुछ ऐसे। यहाँ पर सामान रखे हुए हैं। तो चलिए अब गाड़ी से बाहर चलते हैं यहाँ से। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये बोलेरो की आज की वीडियो? हम आगे से आपको बोनेट ओपन करके नहीं दिखा सकते क्योंकि यहाँ पर बहुत ही कम स्पेस है। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको बोलेरो B4, हमें कमेंट्स में बताइएगा। यहाँ पर ये डीजल इंजन में मिल जाती है आपको। ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को। सो आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।